हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? मेरा नाम है अभिषेक और आज के इस वीडियो में आरंभ करने वाले हैं Samsung Galaxy A34 5G का रिव्यू। आप बोलोगे भाई अनबॉक्सिंग तो कभी करी नहीं, डायरेक्ट रिव्यू। तो भाई वाला स्मार्टफोन काफी टाइम से हमारे पास रखा हुआ था और उस टाइम ना अनबॉक्सिंग बहुत लोगों की आ गई थी, तो हमने सोचा भाई अनबॉक्सिंग डालेंगे, सीधा रिव्यू कर देंगे। थोड़ा सा लेट वीडियो और बहुत सारे टाइम से हमने इसको टेस्ट वेस्ट कर रखा है, तो सारी बातें बताऊंगा इस वाले वीडियो में। क्या ये samsung का फोन भाई लेने लायक है कि नहीं, क्योंकि जब samsung ने इसको लॉन्च किया था तो प्राइस ज्यादा था और samsung का a54 5G भी आता है, तो क्या आपको वो वाला लेना चाहिए, ये वाला लेना चाहिए, वो बताता हूँ। तो देखो सबसे पहले ना प्राइस की बात कर लेते हैं। samsung का A54 5G जो स्मार्टफोन है ना वो 41,000 में आता है। भाई बहुत ज़्यादा ओवर प्राइस फ़ोन है और ऐसा कुछ भी नहीं है उस फ़ोन में कि इतना ज़्यादा पैसा आप उस पर स्पेंड करो। लेकिन ये वाला जो फ़ोन है ना ये लॉन्च हुआ था 31 32 के अराउंड और इस वाले फ़ोन के अंदर आपको डायमेंसिटी का 1080 प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है, जो कि काफ़ी सारे बाकी स्मार्टफोन्स में भी है, जैसे कि Realme 10 Pro Plus। तो ये वाला फ़ोन लेना चाहिए कि नहीं? अभी देखो samsung की वेबसाइट पे मैंने चेक किया था, इस पर 3000 का इंस्टेंट बैंक डिस्काउंट चल रहा है, a54 पे भी चल रहा है, लेकिन स्टिल a54 ना पैंतीस छत्तीस हज़ार रुपये में वर्थ मुझे नहीं लगता। लेकिन ये जब आ जाता है ना छब्बीस सत्ताईस के अराउंड, तो मुझे ये वाला स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा वर्थ लगता है भाई। और डिस्काउंट वगैरह में अगर आप लोगे तभी मैं आपको ये फ़ोन रिकमेंड करूंगा। वैसे 31,000 में अगर आप samsung का फ़ोन ही लेना चाहते हो तब इसको देख सकते हो, लेकिन डिस्काउंट में लेना तो ज़्यादा मजा आएगा। अब देखो सारी स्पेसिफिकेशन की बात नहीं करेंगे, सारा एक्सपीरियंस मैं शेयर करता हूँ। सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे तो देखो फोन ना प्लास्टिक बैक डिजाइन के साथ में आता है, जो इसका फ्रेम है वो भी प्लास्टिक का ही है, लेकिन थोड़ा सा फ्लैट है, थोड़ा सा कर्व है, बहुत ज़्यादा फ्लैट नहीं है, बहुत ज़्यादा कर्व नहीं है, तो बढ़िया डिजाइन है। इनके फ्लैगशिप फ़ोन की तरह ही फ़ोन दिखता है, जो इनकी S23 series है ना, तो वो अच्छी बात यहाँ पे लगती है। कैमरे का लेआउट थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है, कैमरास ऊपर की तरफ सिम ट्रे देखने के लिए मिल जाती है। वैसे फोन डुअल सिम तो है, एक सिम और एक मेमोरी कार्ड साथ में लगा सकते हो या फिर दो सिम आप लगा पाओगे। वैसे यार ये वाला phone I P six seven water and dust resistance के साथ में आता है, तो अगर आप एक वाटर प्रूफ फोन ढूंढ रहे थे तो ये भी आपके काम आएगा। पर यार इसको ज्यादा पानी में मत फेंकते रहना, क्योंकि वारंटी में कवर नहीं होती वो चीज। 199 ग्राम्स इस फोन का वेट है और थिकनेस में थोड़ा सा ज्यादा है, मतलब 8.2 mm की थिकनेस पे आता है, क्योंकि साइड का फ्रेम भी ऐसे फ्लैट करा गया है ना, तो उसकी वजह से थोड़ा सा मोटा लगता है फोन। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इसमें 6.6 इंचेस का एक 120 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया हुआ है और इसकी ब्राइटनेस में भी samsung ने इस बार कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, 1000 निट्स की ब्राइटनेस दी हुई है, आउटडोर में भी इजीली विजिबल हो जाता है। और वैसे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है। आउट ऑफ द बॉक्स इस पे ना स्क्रीन प्रोटेक्टर अप्लाई नहीं आता है और ना ही बॉक्स में कोई केस आता है, तो वो आपको सेपरेटली अलग से बाय करना पड़ेगा, ठीक है। अब बात करें यहाँ पे बेजल्स और यहाँ पे चिन वगैरह की या फिर नॉच की, तो हाँ नॉच आपको देखने के लिए मिल जाती है। इस प्राइस रेंज में पंच होल आपको देखने के लिए मिल जाता है। कर्व डिस्प्ले फोन्स हैं जैसे कि Realme 10 Pro Plus, तो हाँ ये चीज़ आपको थोड़ा सा करना पड़ेगा samsung के नाम पे, अगर आपको ब्रांड वैल्यू चाहिए तो आपको यहाँ नॉच मिलती है। और चिन्ह उतना बड़ा नहीं है, लेकिन जो डिस्प्ले के अराउंड बेजल्स है ना वो काफ़ी ज़्यादा सेम करने की कोशिश की गई है, सिमेट्रिकल। तो हाँ डिस्प्ले बुरा नहीं है भाई, अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले, अच्छे कलर्स आते हैं और samsung का डिस्प्ले आपको पता ही है, ज़्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है, वन ऑफ द बेस्ट होते हैं। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसके अंदर मिल जाता है, जो कि यहाँ पे ठीक काम कर जाता है, थोड़ा सा स्लो है भाई, जैसे samsung के फोन से मिलता है ना वैसा ही है। अभी इसमें आपको MediaTek Dimensity 1080 प्रोसेसर दिया हुआ है, जो कि काफी डिसेंट सा प्रोसेसर है, मतलब बहुत पावरफुल नहीं है, तो ऐसा लो प्रोसेसर भी नहीं है, मतलब डिसेंट अमाउंट ऑफ आपको स्कोर दे देगा। यहाँ पे देख सकते हो एन टू टू के स्कोर्स, गीक बेंच दिखा रहा हूँ, सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट भी देख लो, काफी कम थ्रॉटल करता है फोन क्योंकि प्रोसेसर काफी ज्यादा बढ़िया है। रीड राइट स्पीड भी आप यहाँ पे देख लो, ये आपको देखने के लिए मिल जाती है। अब देखो गेमिंग की बात करें ना तो samsung के फोन भाई गेमिंग को फोकस करके बनाए नहीं जाते, तो गेमिंग इसमें आप डिसेंट कर पाओगे, मतलब बहुत तगड़ी गेमिंग के लिए फोन नहीं है क्योंकि samsung का फोकस वो होता ही नहीं है। तो हाँ, डे टू डे लाइफ में वैसे आपको दिक्कत नहीं आएगी। samsung के फ़ोन्स का जो रैम मैनेजमेंट है, ऐप ओपनिंग स्पीड है, वो सही मिल जाती है। और मेमोरी में भी ना जो ऐप्स वगैरह हैं वो रहती हैं, ऐसे नहीं है कि आउट ऑफ मेमोरी हो जाएगा, क्योंकि samsung के फ़ोन में ना सॉफ्टवेयर थोड़ा बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज करता है samsung, तो वहाँ पर ये एज है। अब आ जाते हैं कैमरास के ऊपर, तो इसमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया हुआ है, मेन 48 मेगापिक्सल का कैमरा है और OIS के साथ में आता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी दिया गया आठ मेगापिक्सल का और एक फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया है। तो कैमरा सारे काम के हैं। फ्रंट में भी 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। अब जितनी फोटोज वगैरह भाई मैंने स्मार्टफोन से क्लिक करी हैं, सारी फोटोज वगैरह मेरे को एकदम बढ़िया यहाँ पे आई हैं। इवन कि अगर हम वीडियोस वगैरह की भी बात करें ना तो वीडियोस भी ये यहाँ पे डिसेंट रिकॉर्ड कर लेता है। samsung के फोन में ना ये बात मेरे को अच्छी लगती है कि फ्रंट और as well as rear facing camera में दोनों में फोर के थर्टी एफ का इस फोन में भी आपको ऑप्शन दिया गया है। तो ऐसा नहीं कि फ्रंट फेसिंग कैमरा सिर्फ टेन एटी वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, बाकी स्टेबलाइजेशन, ऑडियो क्वालिटी वगैरह सब आप यहाँ पे चेक कर लो। फ्रंट फेसिंग कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है फोर के थर्टी एफ पी एस में और हम samsung के फ़ोन में वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो एक चीज़ ना हो samsung के फ़ोन में, वो भी ए सीरीज़ एस सीरीज़ में। अब बैक में स्विच करता हूँ, देखो चलते चलते वीडियो बैक में स्विच हो गई है भाई, क्या बात है। और बट यहाँ पे ना अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस पे मूव करने का ऑप्शन हमें नहीं मिल रहा है, बट कोई बात नहीं, यहाँ पे पॉज करने का भी ऑप्शन है, स्टॉप का भी है, फोटो क्लिक करने का भी है। फिर से फ्रंट फेसिंग कैमरा पे मैं यहाँ पे स्विच कर गया हूँ और अगेंस्ट द लाइट आपको मूव करके दिखाऊँ ना, अभी तो डायरेक्ट यहाँ पे सनलाइट पड़ रही है फेस के ऊपर, तो देख सकते हो किस तरीके से लाइट को मैनेज कर रहा है और एकदम अगेंस्ट द लाइट यहाँ पे हम कैप्चर करते हैं। ओवरऑल कैमरे की बात करूँ तो कैमराज इस फोन के अच्छे हैं, मतलब एकदम टॉप टियर नहीं तो एकदम बेकार कैमराज भी आपको नहीं मिलते हैं। मेरे को भाई फोटोज इसकी अच्छी लगी है। वैसे मीडियाटेक वाले फोन्स के साथ ना थोड़ा कैमरा कम ही ऑप्टिमाइज रहता है samsung का, अगर इन एक्सिनोस के साथ कर रहे हैं या फिर स्नैपड्रैगन के साथ कर रहे हैं ना तो ज्यादा बेटर कैमरा आउटपुट मैंने देखा है। यार इसके जो स्पीकर्स है ना उसमें लाउडनेस तो सही है, लेकिन ना ट्रेबल पे ज्यादा फोकस किया गया है, बेस उतना ज्यादा नहीं आता है। तो हाँ स्पीकर्स मतलब सही है, मतलब बहुत बढ़िया नहीं है तो बेकार भी नहीं है, अच्छे मिल जाते हैं आपको स्पीकर्स। ये अच्छी बात है कि samsung कम से कम एटलीस्ट डुअल स्पीकर तो दे रहा है इस प्राइस में। वैसे यार फोन चल रहा है यहाँ पे वन you आई 5.1 के ऊपर और एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है। और samsung के साथ आपको पता ही है भाई चार साल के मेजर एंड्रॉइड ओएस अपडेट इस फोन में आ जाएंगे और पांच साल के सिक्योरिटी पैच मिलेंगे। तो अपडेट के मामले में भाई samsung एकदम किंग रहता है, आपको पता ही है, कोई टक्कर दे नहीं पाता है। हार्डवेयर लेवल की नॉक सिक्योरिटी इस फोन में दी हुई है, तो फोन काफी ज्यादा सिक्योर है। सिक्योर फोल्डर और बाकी के जितने भी samsung वाले फीचर्स मिलते हैं वो सभी हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाती है, कॉल रिकॉर्डिंग भी आप कर सकते हो, मतलब इसमें samsung वाला डायलर दिया गया है जो कि अच्छी बात है। वैसे यूजर इंटरफेस एकदम बढ़िया है, वहां पर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत ना नोटिफिकेशंस वगैरह आती रहती है samsung की ऐप से, मतलब एड्स ही हैं काइंड ऑफ वो, लेकिन वैसे यूआई में कोई ऐड आपको नहीं मिलते हैं, उनको आप डिसेबल कर सकते हो नोटिफिकेशंस को। तो अब देखो पांच हजार एम एच की बैटरी दी गई है इस फोन के अंदर और 25 वॉट की चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। वायरलेस चार्जिंग इसमें नहीं मिलती है क्योंकि भाई वो उनकी एस सीरीज तक ही एक्सक्लूसिव है, वाटर रेजिस्टेंस ही देते हैं यहाँ पर ये।
वाटर रेजिस्टेंस ही क्या भाई, वो बहुत बड़ी बात है देना भी। लेकिन हाँ इसमें कोई हेडफोन जैक नहीं है, इस वाले फ़ोन के अंदर नहीं मिलता है आपको। लेकिन भाई बैटरी लाइफ की बात करें तो बैटरी लाइफ इसकी अच्छी चल जाती है, एक दिन बड़े आराम से स्मार्टफोन चल जाता है। पाँच से छः घंटे का आप स्क्रीन ऑन टाइम एक्सपेक्ट कर सकते हो इस वाले स्मार्टफोन से। मैंने बहुत ज़्यादा दिन इसको यूज़ नहीं किया था, थोड़े ही दिन यूज़ करके देखा था और बैटरी लाइफ अच्छी चल रही थी इस फोन की। चार्जर आपको अलग से बाय करना पड़ेगा क्योंकि बॉक्स है भाई इसका मिठाई वाला, तो फोन में कुछ नहीं आता, बस एक केबल आती है, तो बारह सौ या पंद्रह सौ तक का चार्जर लेना पड़ेगा। बाकी कलर्स इसमें चार ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, शायद इंडिया में दो तीन कलर्स ऑप्शन आते हैं, एक ब्लैक आता है, एक ये आता है और एक दूसरा कलर और आता है, तो वो देख लो आप। ब्लूटूथ 5.3 है, वाईफाई 5 है, डुअल बैंड को सपोर्ट करता है, इंटरनेट वगैरह बढ़िया चल जाता है, फोर जी प्लस वगैरह भी आ जाता है फोन के अंदर। बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है लेकिन हाँ आपको मिल जाता है फोर जी प्लस इसमें भी। और हाँ फोन फाइव जी तो है ही है भाई, तो फाइव जी के बैंड्स वगैरह की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, काफी ज्यादा मिल जाते हैं आपको। तो हाँ गाइस यही है वो स्मार्टफोन। अब देखो ये फोन ना किन लोगों के लिए बनाया गया है, दिखने में भाई बहुत ज्यादा प्रीमियम है, इनके फ्लैगशिप लेवल वाले फोन की तरह दिखता है, डिस्प्ले भी अच्छी क्वालिटी का दिया गया है, हालांकि बेजल्स और नॉच मिलती है आपको इसमें, लेकिन हाँ आईपी रेटिंग मिल जाती है, वाटर रेजिस्टेंस है, ठीक है, प्रोसेसर भी अच्छा मिल जाता है, डे टू डे लाइफ में बढ़िया तरीके से चल जाएगा, गेमिंग सेंट्रिक फोन नहीं है। और कैमराज भी इस फोन के ना मतलब अच्छे मिल जाते हैं, सब बेकार कैमराज नहीं है। तो अगर आप एक samsung का फोन लेना चाहते हो, थर्टी के के अराउंड आपका बजट है, तो भाई वाला फोन रिकमेंड मैं कर सकता हूँ। लेकिन मैं बोलूंगा डिस्काउंट पे अगर आपको मिलता है ना छब्बीस से लेकर अट्ठाईस हजार के अंदर अगर आपको मिलता है तो आप इस वाले स्मार्टफोन को बड़े आराम से ले सकते हो भाई, ऐसा बुरा स्मार्टफोन नहीं है, अच्छा है फोन। तो भाई यही था मेरा रिव्यू, आपको वीडियो कैसा लगा बता देना नीचे कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।